Friends this is Anil and welcome to SUN 7H. दोस्तों office of state nodal officer की तरफ से दोस्तों ये अधिसूचना जारी कर दिया गया है। दोस्तों आपका C T B D B Ed 2024 के लिए है, ठीक है। Common ENTRANCE TEST B.Ed के लिए ये ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी को नोडल यूनिवर्सिटी बनाया गया दोस्तों, और ये सूचना जारी कर दिया गया है। यहाँ पे आप देखिए परीक्षा का क्या कार्यक्रम होगा उसके बारे में विस्तृत सूचना दी गई है दोस्तों। आइए हम लोग देखते हैं विस्तार से। इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा, बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग। दोस्तों सेवा में कुल सचिव बिहार के सभी विश्वविद्यालय B.Ed पाठ्यक्रम संचालित करने वाले। विषय है दोस्तों सी टी B.Ed 2024 की संभावित कार्यक्रम के संबंध में सूचनार्थ। महाशय, माननीय कुलाधिपति के सचिवालय के पत्रांक बी यू रेगुलेशन सोलह स्लैश दो हज़ार पंद्रह दिनांक एक मार्च 2024 द्वारा ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी को दो वर्षीय B.Ed पाठ्यक्रम में नामांकन के लिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा संपन्न कराने के लिए पुनः नोडल विश्वविद्यालय नामित किया गया है। B.Ed संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2024 सी टी B.Ed 2024 का संभावित कार्यक्रम निम्नवत है। परीक्षा पूर्व कार्यक्रम यहाँ पे बताया गया है दोस्तों। ऑनलाइन आवेदन, आवेदन पत्र जो फिल होगा वो 9 अप्रैल से लेकर के 4 मई 2024 तक फॉर्म होगा। ऑनलाइन आवेदन पत्र जो भरना है विलंब शुल्क के साथ वो है आपका, आ, 5 मई 2024 से लेकर के 11 पाँच 2024 तक, मतलब 11 मई 2024 तक, ठीक है। आ, प्रवेश पत्र निर्गत की तिथि होगी 21 मई 2024 से और प्रवेश परीक्षा आपका 30 मई 2024 बृहस्पतिवार के दिन होना सुनिश्चित हुआ है दोस्तों। प्रवेश परीक्षा के पश्चात जो कार्यक्रम होगा वो है, देख लीजिए, वेबसाइट पर उत्तर कुंजी अपलोड हो जाएगा 31 मई 2024 को, 30 को आपका एग्जाम होगा और 31 को आंसर की अपलोड कर दिया जाएगा। उत्तर कुंजी पर आपत्ति यदि कोई हो तो आप उसका 1 जून से लेकर के 3 जून तक आपत्ति कर सकते हैं और परीक्षा परिणाम की जो घोषणा होगी दोस्तों वो 15 जून 2024 को होगी। महोदय को सादर सूचनार्थ माननीय कुलपति महोदय के आदेशानुसार ये आपका राज्य नोडल पदाधिकारी के तरफ से दोस्तों ये सूचना आज दे दी गई है। तो मतलब ऑनलाइन आपका B.Ed के लिए कॉमन ENTRANCE TEST जो लिया जाता है दोस्तों उसका परीक्षा आपका, उम, 30 मई 2024 को होगा और फॉर्म जो है वो 9 अप्रैल से लेकर के 4 मई तक फिल कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आप SUN 7H के साथ बने रहें। धन्यवाद।